हेलो फ्रेंड्स विल्कम टू माई यूटूब चैनल उनिटी क्लासेश तो फ्रेंड्स यहां पर बहुत बड़ी अपडेट है क्योंकि आप जो है आप न्यूज या फिर जो कोई भी सोसल मीडिया प्लेटफॉर्म है या फिर एक तरीके से ओफिसियल ही जो हमारे जो भारत के एजुकेशन मिनिस्टर है उनके द्वारा ओफिसियल ट्विट ये भी किया गया था कि जो टेट की वैलिडिटी है वो लाइफ टाइम करने के लिए और ये जो वैलिडिटी लाइफ टाइम होगी जो भी 2011 के बाद टेट क्वालिफाइड हो तो यहां पर जब भारत के सेंट बात क्या था कि साथ साल के जो वैलिडिटी है वो लाइफ टाइम होगी तो आप ध्यान लगाए कि साथ साल के जो वैलिडिटी होती है वो सी टेट की होती है और टेट की वैलिडिटी यदि हम खास करके यूपी के बात करें तो पांच साल की होती है तो फ्रेंड्स आज जो अभी जो है वह आज जो है वह 9 जून है और 9 जून को जो है यह order जो है वह central government के तरफ से NCTE के तरफ से जो है वह publish कर दिया गया है कि आपकी जो validity है वह lifetime तक हो गए तो फ्रेंड्स चलि हम उस order को आपको दिखाते हैं यह जो रहा है यह आपका order है और आप जो है राष्टी अध्यापक सिछा परिशाद जो NCTE होती है उसकी official website जो होती है वहां से भी आप जाकर download कर सकते हैं तो यहाँ पर हम आपको यह दिखा दे रहे हैं यदि आपको इसको चाहिए तो आप comment box के whatsapp number रहेगा वहां से आप जो है इसको ले सकते हैं या फिर आपको एक clear जो है वो दिख रहा है तो फ्रेंड्स यहाँ पर आपको दिया है date 9-6-2021 अर्थात आज जो है वह है 9 तारीक 9 9 June 2021 और यह जो है NCTE की है और यहाँ पर जो है हम यहाँ पर main बात करेंगे subject के लिए तो यहाँ पर जो इनका main subject है यहाँ पर देख सकते हैं आप दिया हुआ है कि extension of validity period of teacher eligibility test यहाँ पर जो दिया हुआ है teacher eligibility test और यह जो है NCTE की तो अभी तक जो है central government की ही बात करें क्योंकि हम आप आगे जो है और देखाएंगे कि किस तरीके से central government की है state government की आप मत समझेगा कि state government के लिए हाला कि central government यह दी बोली है ति state government को जो है वो मानना पड़े लेकिन बहुत सारे ऐसे state है जो अपने बात को लेकर अडियल रहते हैं और मतलब उतना आसानी से नहीं मानते हैं यह खास करके हम बात करें यूपी की क्योंकि यूपी जो है इस्ट्राइल के बोलने के बाद इनलोग भी नहीं माने किया था अन्वैलिड की हैं तो इस्ट्र गौर्पेंट की यहां पर थे जो है यहां पर फूरा बाते नहीं पढ़ेंगे और यहां पर जल्दी से हम आपको दिखाएंगे कि यह जो वैलिडिटी है यह लाइफ टाइ क्वालिफाइंग सेटिफिकेट फॉर अपॉइंटमेंट फिर अनलेस अधर्वाइज नोटिफाइब यहां जो हम आपको दिखा रहे हैं सेवेन इयर्स के लिए जो दिया हुआ था यहां यह जो है यहां पर देख सकते हैं सब्जेक्ट टूर मैक्समाम आफ सेवेन इयर्स फ लेकिन अब जो यह वैलिडिटी है यहां पर देख सकते हैं रिमेन वैलिड फॉर लाइफ मतलब आपका जो है वह लाइफ टाइम तक जो है यह वैलिडिटी है तो फ्रेंट्स जो कोई भी 2011 के बाद सिटेट एक्जाम क्वालिफाइड था अभी जो है हम सिर्फ सिटेट की सर्टिफिकेट और रिजेल्ट है वो नया मिलेगा या फिर हो सकता है उसी को मान ले लेकिन अलाकि बोला गया है गवर्मेंट के तरफ से कि हम नया देंगे अब नया किस तरीके से मिलेगा क्योंकि जो है 2017 के बाद साय जो है डीजी लोकर से आना स्टार्ट हुआ है तो उसक यह जो है एक तरीके से कोविट के लिए गुड नीज ही है अलाकि गुड नीज क्या है गवर्मेंट को वैकेंसी निकालना चाहिए क्योंकि इससे पहले भी बहुत सारे लोग जो है वो सीटेट एक्जाम क्वालिफाइड है तो फ्रेंट्स आज के लिए बस इतना है जो पर आलविष्ट थैंक यू